तो आज हम Class-3 सब्जेक्ट Maths का टॉपिक रुपए और पैसे का Part-1 पढ़ेंगे। आप सभी का नवांकुर के डिजी लेसन्स में स्वागत है। तो चलो पढ़ते हैं रुपए और पैसे। मैंने बहुत सारे सिक्के इकट्ठे किए हैं, लेकिन मेरे पास बटुआ नहीं है। इसके पास क्या नहीं है? बटुआ नहीं है। चलो पैसे रखने के लिए एक बटुआ बनाते हैं। जब हमारे पास पैसे हो जाते हैं तो हम उस, उस उन पैसों को पर्स में या बटुआ में रखते हैं ना। तो आज हम बटुआ बनाना सीखते हैं। कैसे सीखेंगे? कागज़ से। कागज़ की एक सीट लें और उसको बीच से मोड़ें और खोल लें इस तरह से। दोनों कोनों आ और बा को इस तरह मोड़ें कि वे बिंदुओं वाली रेखा पर मिले, इस तरह। अब कागज की सीट कुछ इस तरह दिखाई देगी। जब हम मोड़ लेंगे तो हमारा जो कागज है वो इस तरह से दिखाई देगा। कागज की सीट के ऊपरी हिस्से को पीछे की तरफ मोड़ें ताकि सीट का पिछला हिस्सा कुछ ऐसा दिखाई दे। जब हम इस तरह से मोड़ लेंगे तो उसको नीचे की ओर कर देंगे तो हमारा इस तरह से हो जाएगा और आगे का हिस्सा कुछ इस तरह से दिखाई देगा। जो आगे पलटेंगे ना हम, जब आगे देखेंगे तो इस तरह से हमारा बटुआ दिखाई देगा। बटुआ बनाया जा रहा है। कागज की सीट के आगे वाले भाग को ऊपर रखें और का खा गा घा वाले किनारे को इस तरह मोड़ें कि वे बिंदुओं वाली रेखा पर मिल सकें। अब कुछ इस तरह दिखाई देगा। आगे देखते हैं, ऊपरी हिस्से को बिंदियों वाली रेखा के बराबर मोड़ें जिससे यह कुछ इस तरह का दिखे। आया ना समझ में? पीछे के फ्लैप को नीचे मोड़ें और अब पैसे रखने के लिए बटुआ तैयार है। आपका बटुआ तैयार है और आप पैसे रख सकते हैं। अपना बटुआ अपने पैसे। अलग-अलग सिक्कों को इकट्ठा करो। एक सिक्के को किसी ठीक सी जगह पर रखो और उस पर एक पतला कागज रखो। एक हाथ से कागज को तान कर पकड़ो। पेंसिल की नोक को सिक्के के ऊपर कागज पर घिसो। धीरे-धीरे सिक्के की छाप कागज पर उभर आएगी। छपे हुए कागज के सिक्के को काट कर बाहर निकालो और अपने बटुए में रखो। इस तरह से आपके सिक्के बन जाएंगे और बटुए में रखना है उन सिक्कों को। आप कागज को काट कर कुछ नोट बनाओ और हर नोट पर उसकी कीमत लिखो। कागज़ को काट कर आपको इस तरह से कुछ नोट बनाना है और जितने का नोट है उतने उस पर नंबर भी लिखना है। पैसे का खेल। नोटों और सिक्कों का इस्तेमाल करते हुए नीचे दिए गए पैसों की रकम दिखाओ। कुछ पैसे तुम अपने बनाए हुए बटुए में भी रख सकते हो। छब्बीस रुपये, चार रुपये पिछहत्तर पैसे, अठहत्तर रुपये, एक सौ तीस रुपये, आठ रुपये पिछहत्तर पैसे, तिरपन रुपये। इस तरह से आपके जो रुपए हैं उनको काउंट करके इधर पे लिखा गया है। हर चित्र के नोट और नोटों और सिक्कों से दिखाई गई पैसों की रकम को लिखा है, ठीक है ना। अब जो जो दिया है एक सौ का नोट है और पचास पचास पैसे हैं तो क्या होगा, एक सौ एक रुपये। इस तरह से आप गिन सकते हैं। अब आपको पैसे गिनना तो आ गया ना, तो आपको आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको गिनकर इधर लिखना है, इनको गिनकर इधर लिखना है। मेरा मतलब है आपको अपने नोट जो बुक बना रहे हैं उसमें इस तरह के इन नोट को गिनकर उसमें लिखना है और इनको इधर, समझ आया ना। आगे है हम बाजार जाएंगे। तो जब हम बाजार जाते हैं तो हमें क्या क्या दिखाई देता है, बहुत सारा सामान दिखाई देता है, जैसे बॉल, लड्डू, कार, खेलने के खिलौने में कार, जिराफ, इस तरह के बहुत सारे सामान दिखाई देते हैं और इनकी कीमत दी हुई है। जैसे बॉल सात रुपये का एक है और लड्डू दो रुपये का है। इस तरह से हर उसकी कीमत दी हुई है, आप अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ चलें, इस स्टोर में अपने आप ही सामान उठाकर खरीदना है। यह जो स्टोर है उसमें अपने आप सामान खरीद कर उठाना है। लिख कर देखें, बिना कीमत का पता लगाओ। एक एक गेंद और एक खिलौना गाड़ी कितने रुपए की आएगी? तो गेंद की कीमत है सात रुपये, खिलौना गाड़ी की कीमत है पंद्रह रुपये। तो सात और पंद्रह कितना हो जाएगा? गिनो, सात पंद्रह के बाद सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस। कितने रुपए की आएंगी? बाईस रुपए की। एक कॉफ़ी और दो पेंसिल कितने रुपए की आएंगी? एक कॉफ़ी की कीमत है कितनी? पाँच रुपये और एक पेंसिल की दो रुपये पचास पैसे। तो दो पेंसिल की पाँच रुपये, पाँच और पाँच दस हो जाएगा। इसी तरह दो केले और एक गिलास दूध की कीमत, तो दो केले आएंगे तीन रुपये के और एक गिलास दूध तीन रुपये पचास पैसे का, तो छः रुपये पचास पैसे हो जाएगा। एक गिलास नींबू पानी और एक बिस्कुट का पैकेट, तो एक गिलास नींबू पानी आता है तीन रुपये का और बिस्किट का पैकेट कितने का आता है? पाँच रुपये का भी आता है।
इसमें दिया हुआ है कहीं नहीं दिया तो पाँच और तीन आठ रुपये का, ठीक है ना। इस तरह से कुल कीमत का पता लगाओ। जो मैंने पीछे पढ़ा दिया है वही सब इसमें लिखा हुआ है। फिर से बताती हूँ, एक खिलौना जिराफ, एक कॉफ़ी और एक गिलास नींबू पानी, तो मैंने पहले से टाइप किया है चौदह रुपये पचास पैसे का आएगा। एक गिलास दूध, एक पैकेट बिस्किट और एक केला आएगा दस रुपये का। एक कॉफ़ी, दो पेंसिल, दो रबड़ बारह रुपये की, दो लड्डू, तीन टॉफ़ी और दो केले छः रुपये पचास पैसे के। इस तरह से मैंने जो पीछे पिक दी हुई है उससे इनको फिल कर लिया था। तो आप अपनी जो नोटबुक है उसमें फिल कर लीजिएगा और इस तरह के फिलअप बना लीजिएगा ताकि आपको एग्ज़ाम में आपको हेल्प मिल जाएगी इनसे। अगर तुम्हारे पास बीस रुपये का नोट हो तो क्या तुम तो तुम क्या क्या खरीद सकते हो? एक खिलौना गाड़ी, एक नींबू पानी, एक केला खरीद सकते हो ना? हाँ बिल्कुल खरीद सकते हैं, तो खरीद सकते हैं। और भी बहुत सारे सामान आ सकते हैं जो उस उसमें कम कम पैसों के ही हैं, तो आप बहुत सारा सामान खरीद सकते हैं। इधर पे आपको फिल करना है और इधर भी आपको ही फिल करना है। इस तरह से समझ आया वीडियो? Thank you.